गरिबों के आवाज अंसुनी करके पैसे लूट कर अयाशी में जीने वाला एक व्यक्ती बेटी के साथ अन्याय करने वाला एक पिता एक व्यभी चारी स्थ्री रोगियों की परवाह ना करते हुए समाज को लूट कर धन कमाने वाला एक डॉक्तर मनुष्य द्वारा बनाए मूर्तियों की उपासना करने के लिए लोगों को विवश करने वाला एक मनुष्य जीवन की पुस्तक में जिनके नाम नहीं लिखे गए नर्ग की आग के पात्र ठहरेंगे जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुच्चती जीवन की पुस्तक भी खोली जाएगी जीवन में दुख में पड़े लोगों को आशा दे कर अनेकों को एशू के बारे में बताने वाला एक व्यत्ती अपनी छोटी कमाई से भी सूसमाचार प्रचार के लिए सहायता दे कर परमेश्वर के वचन के अनुसार जीवन बिताने वाली एक स्त्री जरुवत मंदों के सहायता करके परमेश्वर का वचन बताकर जीवन व्यत्ती करने वाला एक मनुष्य परमेश्वर का वचन सुनकर मन भिराकर मसिय को उध्धार करता और प्रभू के रूप में स्विकारने वाली एक स्त्री परमेश्वर के वचन के निमत खुद की जान तक लुटाने को तैयार एक व्यक्ती शरीर में रहते समय वचन का पालं करके जीवन बिताने वाले लोगों के शरीर को देजस्वी स्वर्गिय शरीर में रुपांतरिक करके अनंद कालिक रहने के स्थान पर ली जाया जाएगा जीवन की पुस्तक में नाम लिखे हुए हर एक को स्वर्गिय लूप में प्रवेश मिलेगा पुरानी बाते बीट जाएगे पुरानी जाने बेखे हुए ह lin препार हुए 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो का द Раз अब कोई भी दुख या वेधना या कलेश या कुरकुडाना नहीं होगा वहा न शत्रुता होगी ना जगड़े और ना ही दुख बस शान्ती समाधान और आनन्द ही होगा हर स्वरक से परमेश्वर के पास से पवित्र नगर नया यरुशलें उतराएगी उसकी शेहरपना की जुडाई यशब की होगी और नगर ऐसे चोखे सोने का जो स्वच कांच के समान हो हर एक भाटक मोतियों का होगा इसराईल के गोत्रों के और प्रेरितों के नाम उसमें गढ़े होगे केवल जिनके नाम मेलने के जीवन गरंथ में अंकित हैं वही इसमें प्रवेश कर पाएंगे उस नगर में सूर्य और चान के उजाले का प्रयोजन नहीं होगा क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उजाला होगा उसके भाटक कभी बंद ना होगे और रात वहाँ ना होगी सिंगहासन से निकलती हुई जीवन के जल की एक नदी होगी वहाँ पर परमेश्वर द्वारा चुने गए सभी लोग वहाँ पर प्रतिफल पाएंगे और उसके बाद मृत्यू न रहेगी वहाँ पर जीवन का पेड़ है इशु ही मार्ग सत्य और जीवन है मौत की चपेड से मनुष्य को छुडा कर अनंत काल का जीवन देने के लिए इशु मसिह दुबारा आएंगे इस सत्य को आप मत भूलिए इस सत्य को डोप मत आप मत लाइंगे इस दुबार आएंगे इस सत्य को आप मत लाइंगे आते हुआ ओह करा हुआ पीको. आते हुआ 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 आते हुआ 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 है